नमस्कार दोस्तों, ias point में आपका स्वागत है। मैं Utkarsh सिंह। आज के हम current affairs analysis में बात करेंगे GST संबंधी नए नियम पर। GST संबंधी नए नियम पर। GST kya hai? गुड्स एंड सर्विस टैक्स। यह एक प्रकार का अप्रत्यक्ष कर है। अप्रत्यक्ष कर से क्या तात्पर्य है? मतलब ये डायरेक्ट आपसे नहीं लिया जाता है। कर दो तरह के होते हैं, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर होता है जो आपके वेतन से टैक्स लिया जाता है, और अप्रत्यक्ष कर यह होता है जो आपको सामान के साथ जब खरीदते हैं तो उसके साथ देना पड़ता है। तो आपको लगता है कि सरकार आपसे कुछ ले नहीं रहा है, लेकिन उसके बावजूद आपसे टैक्स लेते रहते हैं। यह है अप्रत्यक्ष कर। तो हम इसके संबंधी नए नियम पर बात करेंगे। GST GST मुख्य रूप से 2017 में, मतलब आने की प्रक्रिया बहुत दिन पहले से था, लेकिन 1 जुलाई 2017 से लागू हुआ। इसका मुख्य उद्देश्य देश भर में तमाम तरह के शुल्कों को, मतलब अलग-अलग शुल्कों, अलग-अलग टैक्स को कम करके, ख़त्म करके पूरे भारत में सिर्फ एक टैक्स GST लागू करने का था। तो हम इसी पर बात करेंगे कि चर्चा में क्यों है GST संबंधी नया नियम। हाल ही में केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने ऐसे व्यवसाय जिनका मासिक टर्नओवर 50 लाख रुपए से अधिक है के लिए कुल वस्तु एवं सेवा कर goods and service tax GST देयता को कम से कम एक परसेंट का भुगतान नकद में करना अनिवार्य बता दिया है। हाल ही में मतलब केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड जो GST टैक्स लगाता है, सीबीआईसी ने ऐसे व्यवसाय, मतलब सीबीआईसी ने बताया कि ऐसे व्यवसाय जिनके महीने का टर्नओवर, ऐसा बिजनेस जिसका महीने का टर्नओवर 50 लाख से ज़्यादा हो, तो उन लोगों को कुल वस्तु एवं सेवा कर goods and service tax GST मतलब कम से कम एक परसेंट जो भी GST देंगे उसका एक परसेंट हैंड कैश देना होगा, मतलब ऑनलाइन नहीं देना होगा, उसको हाथ में देना होगा, नोट में देना होगा। ठीक है। तो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी ने बताया है कि जिस भी कंपनी का, जिन भी लोगों का मासिक टर्नओवर 50 लाख रुपए से अधिक है, वो GST का एक परसेंट भुगतान नगद रूप में करेंगे, मतलब बाई हैंड मनी देंगे, पैसा जो देंगे वो हाथ में देंगे, जाके जमा करेंगे ऑफिस, GST ऑफिस जाके उसको जमा कर देंगे। पहले ऑनलाइन होता था। यह एक जनवरी 2021 से प्रभावी होगा। ठीक है, यह एक जनवरी 2021 से प्रभावी होगा, मतलब दो दिन पहले प्रभावी हो चुका है। अब हम चर्चा करते हैं इसके प्रमुख बिंदुओं की। यह नया नियम निन्यानवे परसेंट तक GST देयता के निर्वहन के लिए इनपुट टैक्स क्रेडिट के प्रयोग को प्रतिबंधित करता है। जो यह नया नियम है वह निन्यानवे परसेंट तक GST देने के लिए इनपुट टैक्स क्रेडिट एक सिस्टम है, इसके प्रयोग को प्रतिबंधित करेगा। सीबीआईसी ने आईटीसी संबंधित धोखाधड़ी के लगभग बारह हज़ार मामले दर्ज किए हैं और अब तक ऐसे मामलों में तीन सौ पैंसठ लोगों को गिरफ्तार किया है। सीबीआईसी ने केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड ने अब तक आईटीसी के बारह हज़ार मामले दर्ज किए हैं। इनकम टैक्स करप्शन के मतलब बारह हज़ार मामले दर्ज किए हैं और जिनमें लगभग तीन सौ पैंसठ लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इस कदम से नकली बिल के माध्यम से कर चोरी पर अंकुश लगेगा। सीबीआईसी ने पकड़ा है, बारह हज़ार मामले दर्ज किए हैं और तीन सौ पैंसठ लोगों को पकड़ा है, जिससे वो जाली काम करते थे, नकली बिल बना के और टैक्स चोरी किया करते थे, दुकानदार हुए या जिनका जिनका पचास लाख से ऊपर टर्नओवर होता था। आईटीसी को कच्चे माल, उपभोक्ता सामग्रियों, वस्तुओं एवं सेवाओं को खरीद पर चुकाए गए कर को स्पष्ट करने के लिए प्रदान किया जाता है। यह दोहरे कराधान और करों के व्यापक प्रभाव से बचने में मदद करता है। जो आईटीसी है या कच्चे माल, उपभोक्ता सामग्री, वस्तु एवं सेवाओं, गुड्स एंड सर्विस की खरीद पर चुकाए गए कर को स्पष्ट करने के लिए प्रदान किया जाता है। मतलब जो कर चुका रहे हैं उसको आपको स्पष्ट करेगा कि आपने कितना रुपए कर चुकाया है, कितना रुपए कर चुक, उसका कर जो है वो कितना रुपए चुकाया है, कितने रुपए आपका इसका फीस है, कितने सामान का जो फीस कितना है, सर्विस का फीस कितना है वो कितना है, और उसके बाद टैक्स आपने कितना चुकाया है, ये आईटीसी निर्धारित करता है। जिससे आपको पता चलता है कि आपके ऊपर दोहरा कर, मतलब दोबारा टैक्स नहीं लिया जा रहा है, दोहरा कराधान मतलब उस पर दो बार तीन बार कराधान टैक्स नहीं लिया जा रहा है। यह प्रतिबंध इन मामलों में लागू नहीं होगा। जो प्रतिबंध लगा है वह इन मामलों में लागू नहीं होगा। किन किन मामलों में? जहां प्रबंध निदेशक या उसके किसी सहयोगी ने आयकर के रूप में एक लाख रुपए या उससे ज़्यादा कर अदा किया है। जहां पर प्रबंध निदेशक ने, जहां के जहां के प्रबंधक या उसके किसी सहयोगी ने इनकम टैक्स के रूप में एक लाख रुपए या उससे ज़्यादा का अदा किया है, मतलब अगर एक लाख रुपए से ऊपर इनकम टैक्स दिए हैं, मतलब प्रत्यक्ष कर दिए हैं, तो उनका GST में ये एक परसेंट वाला सिस्टम नहीं लागू होगा। पंजीकृत व्यक्ति को अप्रयुक्त इनपुट टैक्स क्रेडिट के कारण पूर्ववर्ती वित्तीय वर्ष में एक लाख रुपए से अधिक की वापसी राशि प्राप्त हुई हो। जो पंजीकृत व्यक्ति हो उसको इनपुट टैक्स क्रेडिट के जो आईटीसी है, input input tax credit ITC में अप्रयुक्त होने के कारण पिछले साल एक लाख रुपए से अधिक की राशि वापस प्राप्त हुई हो, मतलब वो आईटीसी जमा किया हो लेकिन जमा ना हुआ हो तो उसका एक लाख रुपए से अधिक की राशि वापस हुई हो। इस तरह नए नियमों के तहत GST प्रणाली में पंजीकृत कुल व्यवसाय में केवल जीरो दशमलव तीन सात प्रतिशत ही शामिल है। इस तरह जो नया नियम बना है इसमें कुल पंजीकृत व्यवसायों में से केवल जीरो दशमलव तीन सात प्रतिशत व्यवसाय ही शामिल हैं जो पचास लाख से नीचे हैं। आंकड़ों की माने तो GST प्रणाली के तहत पंजीकृत कुल एक दशमलव दो करोड़ व्यवसायों में से मात्र चार लाख व्यवसाय ऐसे हैं जिनका मासिक टर्नओवर पचास लाख रुपए से अधिक है। एक दशमलव मतलब एक सौ बीस लाख में से चार लाख व्यवसाय ऐसे हैं जिनका मासिक टर्नओवर पचास लाख रुपए से अधिक है, बाकी सब व्यवसाय पचास लाख से नीचे हैं। वर्तमान में इनमें से केवल एक दशमलव पाँच लाख व्यवसाय ही अपना GST देयता के एक परसेंट से कम का नकद में भुगतान करते हैं और नए नियमों के तहत छूट प्राप्त करने के बाद लगभग एक दशमलव जीरो पाँच लाख अतिरिक्त करदाता इस नियम के दायरे से बाहर हो जाएंगे।
मौजूदा समय में केवल डेढ़ लाख लोग, डेढ़ लाख व्यवसायी ही अपनी GST देता, अपनी GST को एक परसेंट से कम का नकद में भुगतान करते हैं। मतलब बाकी निन्यानवे परसेंट से ज़्यादा GST ऑनलाइन भुगतान कर देते हैं। तो लगभग डेढ़ लाख लोग एक परसेंट से कम का भुगतान नकद में करते हैं। और नए नियमों के तहत जो छूट प्राप्त होगी, इसमें लगभग एक लाख पाँच हज़ार लोग अतिरिक्त करदाता और जुड़ जाएंगे। इस तरह नए नियम केवल चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार करदाताओं करदाताओं पर ही लागू होगा। मतलब डेढ़ लाख लोग व्यवसाय में थे, डेढ़ लाख व्यवसायी एक परसेंट से कम GST देते थे और इसमें अब एक दशमलव जीरो पाँच लाख लोग इसके दायरे में आ जाएंगे। तो कितने लोग बचेंगे जिन पर यह प्रतिबंध लागू होगा? चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार लोग के बीच में। अब बात करते हैं इसकी आलोचना पर। यह आशंका है कि नकद भुगतान को अनिवार्य बनाने से छोटे व्यवसाय पर काफ़ी प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। इसके उनकी कार्यशैली पूंजी संबंधी आवश्यकताओं में बढ़ोतरी होगी और उनके लिए GST एक और अधिक जटिल प्रत्यक्ष प्रणाली बन जाएगी। जो विशेषज्ञ हैं वो कह रहे हैं कि नकद भुगतान को, मतलब जो नकद भुगतान है इसको अनिवार्य बनाने से छोटे व्यवसाय जो होंगे उन पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। ये सिर्फ बड़ी कंपनियों को फ़ायदा पहुंचाएगा। इससे उनकी जो पूंजी संबंधी कार्यशैली है उसकी आवश्यकता बढ़ जाएगी, मतलब उनको पैसे की आवश्यकता बढ़ जाएगी और उनके लिए GST एक अधिक जटिल अप्रत्यक्ष प्रणाली बन जाएगी। अब बात करते हैं सरकार के पक्ष पे। सरकार अपना क्या पक्ष रख रही है? राजस्व विभाग का मानना है कि नए नियमों से संबंधित सभी आशंकाएं पूर्णतः निराधार हैं और इसके कारण केवल संदेहजनक डीलर और अनुत्तरदायी ऑपरेटर ही प्रभावित होंगे। जो राजस्व विभाग है, जो टैक्स लेने वाला विभाग बता रहा है कि इस नए नियम से संबंधित जितनी भी आशंका हैं इसका कोई मेरा आधार नहीं है, मतलब सभी आशंकाएं गलत हैं और इसके कारण केवल वही डीलर और ऑपरेटर शामिल होंगे। मतलब उनके इसके कारण, इस नए नियम के कारण वही डीलर और ऑपरेटर प्रभाव मतलब उनको घाटा होगा जो अनुत्तरदायी हों, संदेहजनक हों, उन्हीं डीलर और ऑपरेटर को इससे घाटा होगा या प्रभावित होंगे। सरकार के अनुसार ये नए नियम नकली चालान और इनपुट टैक्स क्रेडिट में शामिल लोगों की पहचान करने और उन्हें नियंत्रित करने के लिए GST परिषद की कानून समिति में विस्तृत विचार विमर्श की बात बनाए गए हैं। सरकार ने कहा कि जो यह नया नियम है यह नकली चालान और इनपुट टैक्स क्रेडिट आईटीसी में शामिल लोगों की पहचान करने और उन्हें नियंत्रित करने के लिए GST परिषद की कानून समिति में विस्तृत विचार विमर्श के बाद बनाए गए हैं। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी क्या है? यह वित्त मंत्रालय के अधीन राजस्व विभाग का एक हिस्सा है। सीबीआईसी केंद्रीय अप्रत्यक्ष एवं कर, केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर एवं सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी वित्त मंत्रालय के अधीन राजस्व विभाग का एक हिस्सा है, मतलब टैक्स बटोरने वाला वित्त मंत्रालय के अधीन एक हिस्सा है। केंद्रीय उत्पाद शुल्क एवं सीमा शुल्क बोर्ड सीबीईसी को वस्तु एवं सेवा कर GST लागू होने के बाद वर्ष दो हज़ार अठारह में सीबीआईसी के रूप में नामित किया गया था। केंद्रीय उत्पाद शुल्क एवं सीमा शुल्क बोर्ड, यह पहले सीबीआईसी का नाम था सीबीईसी, जिसको GST आने के बाद एक जुलाई GST आने के बाद दो हज़ार अठारह में सीबीआईसी के रूप में नामित किया गया था। GST एक जुलाई दो हज़ार सत्रह को आई थी।
तो उसके बाद 2018 में इसका नाम सीबीआईसी कर दिया गया। यह मुख्य तौर पर सीमा शुल्क, केंद्रीय उत्पाद शुल्क, केंद्रीय माल एवं सेवा कर तथा एकीकृत माल एवं सेवा कर के करारोपण एवं संग्रहण से संबंधित कार्य करता है। अगर वीडियो से कुछ भी जानकारी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।